Hello friends, इस वीडियो में आपके लिए कुछ RRB NTPC और RRB Group D के लिए कुछ civics का question लाए हैं यदि वीडियो पसंद आए तो like, share and subscribe जरूर करना तो चलिए शुरू करते हैं भारत की सम्भिधान में उद्देशिका का विचार कहां से लिया गया है? Answer USA Next question भारत की सम्भिधान में समबर्ती सुची किस देश की देन है? Answer Australia Next question भारत की सम्भिधान में राज के नीती निर्देशक तत्तो किस देश की देन है? Answer Ireland Next question भारती सम्भिधान का कौन सा भाग सम्भिधान की आत्मा कही जाती है? Answer उद्देशिका Next question भासा के अधार पर सर्व पर्थम किस राज का गठन हुआ था? आंसर आंत्रपरदेश भारत का शम्बिधान कौन सी नागरिक्ता परदान करती है? आंसर एकल नागरिक्ता भारतिय शम्बिधान का कौन सा अनुच्छेद प्रेज की सोतंतरता से संबंधित है? आंसर अनुच्छेद उननीस नेक्स्ट कोस्चन भारत के किस राज का लोगसभा व राज सभा में परतीनिधित्तो सरवादिक है? आंसर उत्तरपरदेश नेक्स्ट कोस्चन राज सभा के सदश्य का कार्ज का कितने बरसों का होता है? आंसर छे बरसों का और लोक्षभा का कितने बर्षों का होता है पांच बर्षों का राष्टपती द्वारा राज सभा में कितने सदश मनोनित किये जाते हैं भारत में नए राजियों का गठन किसके द्वारा संभव है आंसर शंसत द्वारा भारत में उच्छे न्यायाले का न्याइधिस अपना त्यागपत्र किसे देता है? आंसर राष्टपती को बीद आयोक का गठन कितने वर्ष की अबधीम के लिए होता है? आंसर पांच बर्षों के लिए पंचाइती राज को कौन सी सूची में समलित किया गया? आंसर राज सूची में सबसे पहले पंचाइती राज कहा लागू किया गया था? राजस्थान में बधुआ मजदूर अधिनियम संसद में कपारित हुआ था? 1976 में बंधक बनाये गए बेक्ती के लिए मौलिक अधिकारो की रच्छा किस अनुचेद के अंतरगत आती है? आनसर अनुचेद 22 Next question सूचना का अधिकार किस परकार का अधिकार होता है? एक बिदिक अधिकार Next question भारतिय संबिधान का संडच्चक कौन होता है? आनसर सर्वोच नियाले Next question भारतिये संबिधान का कौन सा अनुछेद मुख मंत्री के दाइतो को परिभासित करता है? आंसर अनुछेद 167 भारत का कौन सा एक मातर राज है जहां सामान सिवील कोड लागू हुआ है? आंसर गोवा गोवा पुर्तगाल से कवा लग हुआ था? 19 दिसंबल 1961 को लोग लेखा शेमीती की रिपोर्ट कहां पर्ष्टूत की जाती है? आंसर लोग शभा में गोवा मुक्ती दिवस कब मनाया जाता है? 19 दिसंबर को भारत में चलित न्यायाले की परिकल्पना सरपर्थम किसने की थी? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने कब किये थे? 2007 इसवी में Next question मूल कर्तब्यों का बर्णर संबिधान की किस भाग में है? भाग चार में Next भारतिय संबिधान में कितनी मूल कर्तब है? आंसर 11 Next question Next question